Hello everyone, welcome to this English classes. जैसा कि आप लोग जानते हैं, मेरा नाम इंजिनियर ओम कुमार प्रिये हैं, और मैं IITJ and GATE जैसे high-level exam को qualify कर चुका हूँ. यह हमारा grammar का course चल रहा है, यह हमारा grammar का playlist चल रहा है, जिसमें level 1 हमने रखे हैं, यानि एक basic level का हम grammar पढ़ा चुके हैं. अपने ही channel पे, तो इसमें हम class 2 है, हमने class 1 में part of a speech पढ़ चुके थे, और class 2 का हम part 1 रखे हैं, इसमें हम देखेंगे type of noun और पूरा noun का detail, कुछ example, इसके बाद part 2 में चलेंगे, और बहुत सारा example, बहुत सारा question के साथ, वहाँ पे पहचान करेंगे कि कौन सा noun है, यानि noun का identify करेंगे कि total 5 noun होते हैं, उसमें से कौन-कौन ये noun हैं, तो चलिए start करते हैं. तो अगर आप मेरे YouTube चैनल पे नए हैं, तो किरिप्या मैं आप से request करता हूँ, कि English को रट के न पढ़िये, English रटने वाला subject नहीं है, तो फिर question होगा कि पढ़े कैसे, आपके वीडियो के कैसे देखे, बाकि तरीका के है पढ़ने का English, तो सारे चीज का solution आप अस्पोकेन का प्ले लिस्ट में चले जाए, पहला वीडियो में चले जाए, वहाँ पर हमने बताया है, कि English कैसे नहीं रटा जाता है, कैसे पढ़ा जाता है, ठीक, तो आज हम चलते हैं, अपने लेक्चर की तरफ, ठीक है, तो चलते हैं, noun, औरनी संग्या, ठीक, तो कुता क्या है, किसी भी ब्यक्ति, वस्तु, जाती, भाव, गूण, इस्थिति, या अस्थान के नाम को noun कहते हैं, ठीक, यानि किसी भी ब्यक्ति, वस्तु, जाती, भाव, गूण, इस्थिति, या अस्थान के नाम हो तो उसको हम noun कहेंगे, ठीक, एक बार English मिलते, a noun is the name, मतलब नाम of the person, person का न नाम नहीं ब्यक्ति के नाम प्लेस अस्थान थिंग ऑब्जेक्ट मैंने वस्तू क्वालिटी गूण कंडिशन इस्थिति एंड एक्षन माने कार्यलाप क्रियलाप कार्यलाप कहिए या क्रियलाप ठीक तो यह सब को दिनेट करता है उसको हम नाउन कहते हैं ठीक डिफिनेशन किलियर हो गया होगा अब चलते हैं थोड़े एक्जामपल देखते हैं जैसे मेन आदमी परसन का नाम है परसन ठीक अमेरिका एक है नाम है कंट्री का इंडिया कंट्री का नाम चाइल हुड इस्थिति एवस्ता है ठीक उसके बाद बूग ऑब्जेक्ट का नाम टेवल ऑब्जेक्ट का नाम इलनेस यानि इस्थिति बिमारी इसको मतलब बिमारी ठीक एटीसी हमने कुछ एग्जामपल देए तो आशा करता हूँ कि नाउन समझ में आया हुगा नई समझ में आया तो एक वर स्क्रीन को रोप करके खुद से समझे समझ में आ जाएगा त हमने यहां पे कुछ हिंडि नहीं लिखे हैं हिंडी बोल रहे है आप नोटस बनाते जाहिए और लिखते जाए टाइप आप आप नावन यानि नाउन का परकार यहां पर हमने थ्धुला अघरवल किया यह उन्दकराणकराभao नाउन करियेगा है ॉन सेकन्ट टाइप्स ओफ नाउन्स ओके यानि नाउन के परकार यानि नाउन का संग्या का वर्गी कराण डबल लिए टाइप्स टाइप्स अप नाउन तो हमने नीचे लिखा है इसके मतलब नाउन यानि संग्या पांच परकार के होते हैं ठीक तो हमने लिखा है फाइप को पहला पुरोपर नाउन यानि ब्यक्ति वाचक संग्या कमन नाउन जाति वाचक संग्या collective noun सम्मू वाचक संग्या यहाँ पर capital कर लिजेगा सी material noun द्रव वाचक संग्या अबस ट्रग अबस ट्रग noun भाव वाचक संग्या ठीक तो मैं आपसे request करता हूँ कि किरिप्पा हिंदी के प्रति न जाए आप यही याद करेक रखे पुरूपर नाउन अगर आप low level के हैं याज स्टार्टिंग से English सीख रहे हैं तो लिख सकते हैं लेकिन याद रखिए सिर्फ इसका command होना चाहिए ठीक यानि कहने का मतलब है याप पुरूपर नाउन यह मत सोचले लजाए पुरूपर नाउन मतलब होता क्या है ब्यक्ति वाचक संग बता ब्यक्ति वाचक संग यानि हिंदी से न पकड़िए डाइरेक्ट इंगली से पकड़िए ठीक तो चलिए हम चलते हैं पहले पुरूपर नाउन को देखते हैं अजाए पुरूपर नाउन मतलब संग्या वैसे संग्या वीच मतलब जो डिनोट मतलब परदर्शीद करता है डिनोट करता है दर साता है यह पुरूपर मतलब खास परसन मतलब आदमी ठीक ब्यक्ति को प्लेश अस्थान और ठीक मतलब वस्तु तो वह नावन जो किसी खास, ब्यक्ति, अस्थान और वस्तु को दर्साता है उसको पुरूपर नावन कहते हैं एक बार फिर से repeat कर रहा हूँ वह नावन जो किसी खास, ब्यक्ति, अस्थान और वस्तु को दर्साता है उसको हम पुरूपर नावन कहते हैं त्वासा करता हूँ, नोट में लिख लिए होंगे, ठीक, एक्जामपल देख लेंगे, पुरूपर परसन, हमने लिखा ओम, राम, विकास, हर ब्यक्ति एक अपने आपका पुरूपर ही होता है, कुछ ना कुछ उसमें गूर रहते हैं, पुरूपर मतलब खास, या नहीं गू सिटी के नाम है, जगह का नाम एक खास जगह है, वज़ा हम सिटी के बोलें, क्यों कि खास है, ठीक, उसके बाद पुरूपर थिंग, थिंग में क्या जाएं, बस तु रमायन, देखिए, रमायन, गीता, माभारात, इस सब क्या है, खास चीज़ है, खास चीज़, तेहां प पुरूपर नाम कहते हैं, आसा करता हूँ, किलियर हो गया होगा, नहीं किलियर हुआ, तो कल वाले पार्ट में किलियर हो जाएगा, ठीक, इतना सारे एजामपल लेंगे, कि अपने आप नाम भूलने लगएगा, कि नाम कम्पलीट है, कभी पहचानने में, कभी गलत नहीं ह ठीक, वासा करता हूँ, समाज में आगया होगा, क्योंकि बहुत अच्छे से समझाया, और नहीं आया था, क्रिप्या, वीडियो बैक कर लीजिए, चलिए, सेकेंड चलते हैं, कमन नाउन, ठीक, ता कमन नाउन, दनाउन, वीच, डिनोट, और कमन परसन, प्लेस, और ठीक, नाउन, वीच, जो डिनोट, मदब दर साता है, एक कमन परसन, यानि जाती, कमन परसन, ठीक, परसन, लब्यक्ति, प्लेस, जग, ठीक, अस्थान, सोरी, अबजिक्ट, बस्तु, कमन परसन, यानि जाती व्यक्ति, जाती ये व्यक्ति, मेन, मेरे से क्या होता है, मेन मतलब आदमी हैं ठिक उनके जतियता हो गई आदमी की ठिक उसके बाद हमने ओमन लिखा उनके जतियता हो गई ओमन की इसके बाद हमने एनिमल लिख सकते थे यानि जतियता हो गई कि एनिमल में आते हैं ठिक उसी तरह से हम लिखते हैं यहाँ पर हिंदू की हमने हिंदू लिख सकते भी चलिये हैं, second common place हमने या आप लिखाए टाउन यानि वो टाउन से आता है, city यानि वो city से आता है, common thing में, book, book में बहुत सारे book हो सकते हैं, यानि ए बुक के टेगरी का है, लकडी के टेगरी का है, उड मतलब लकडी, एक बार फिर से ध्यान दिजेगा, common noun, ठीक, एक बार हिंदी बता देते हैं, the noun which, वैसे noun जो जाती, जाती दिखाता है, किसी व्यक्ति का जाती हो, या किसी अस्थान के जाती हो, या किसी object के जाती हो, यानि देखिए नहीं, यह बटवारा करता है, जाती बाई जाती में divide करता है, कि यह जाती का है, यह जाती का है, यह जाती का है, यानि एक common है, ठीक, एक category के है, ठीक, जैसे हम बोल सकते हैं, इंडिया, इंडिया को कितने category में, यहां पर जो महराथी है गुजुराटी है पंजाब है उसको क्या करें एक जतिवाता में गुरूप पैंग्रूप कर दे रहा है थिक आसा करता हूं कमद नाउन समझ में आ गया होगा फिर भी नहीं आया तो कल वाले में तो इतना अच्छे तरह से क्लियर हो जागा यानि पार्ट टू में इतना अच्छे तरह से क्लियर करेंगे कि फिन दुबारा नाउन पढ़ने के जुरूत नहीं पढ़ेगी हमको थोड़ा वीडियो को लॉंग नहीं ले जाना है इसलिए हमने थोड़ा थोड़ा एक्जांपल देके आगे बढ़ रहे है कल पुरा एक्जांपल और क्वेश्चन ही करेंगे तो चलिया आगे चलते हैं कलेक्टिव नाउन कलेक्टिव नेम से ही पाधा चले कलेक्टिव मनें कलेक्ट करना थिक तश्ड़ नाउन वीच डिनोट्स आग्रूप आफ पर्सवन और कलेक्शन आफ थिंग यानि वईसे which one of जो denote मंदर साता है group of person मतलब आदमी का जुण वियक्ती का जुण और collection of thing यानि बस्तू का collection यानि बस्तू का संग्रा ठीक हिंदी देखते हैं वैसे noun जो किसी group of people आनि group of person को और collection of thing यानि object के संग्रा को दर साता है उसको हम collective noun कहते हैं simple से लिखे जो चीज group में और जुण में पाये जाते हैं जो noun हमें दर साता है कि group और जुण को दर साता है उसको हम collective noun कहते हैं समझे इसको हिंदी अपने आप से लिख लिए एक बर मैं फेल से बता देता हूं जो जुण्ड और group को दर साता है उसको हम collective noun कहते हैं एक्जामपल group of person यानि person का group देखे टीम टीम क्या होता है टीम में बहुत साले चलते हैं जैसे cricket का team हो जाएगा तो वहाँ बार होगा कवेड़ी का team होगा तो साथ होगा कोई चीज का team आया जिसे क्या बोलते हैं हर team by team divide करते हैं कोई आएश का team आया कोई video का team आया कोई सी वाई का team आया ऐस्ट इम ता ओम मतलब एक collection of people रहते हैं वहाँ पर Greg of people रहते हैं Class Class में कहा रहता है कहानों बहुत सारे student में रहते हैं Group में रहतην ठीक आरमी में क्या चलते हैं गुरूप के गुरूप चलते हैं वहाँ पर गुरूप में रहते हैं, आरमी पूर्ए गुरूप आ जाता है, ठिक क्या इसके मतलब आएक स्यिन अक टुकड़ा चलिए ऐसे लाइबरी में क्या है बूक का कलेक्शन है वहाँ पर सामने लिए बंच मतलब होता है गुच्छा किसी चीज का गुच्छा बनता है जिसे अंगूर का गुच्छा वहाँ पर क्या हुआ है हुआ है डिए क्लेका बूच्छा हुआ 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 ऑसा करता हुआ क्लेक्टिव नाउं समयज में मैं आएगा टालेक्टिव नाम से पते हैं क्लेक्ट ही करड़ा हो चलिए नेक्स चलते हैं अब METERIAL NONE METERIAL NONE ठीक यहां पने हम THE NOWN WHICH DENOTES MATERIAL यहनि वैसे नाउन जो DRUV को यह DRUV को तरल जिसमें तरल भ्याजाते हैं और SOSOLID भ्याजाते हैं DRUV को सुचित करता है उसको हम DRUV वाचक SANGया कहते हैं एक पर फिर से वहा है नाउन जो द्रावे को सूचित करे या दर्साता है उसको हम material नाम कहते हैं material में तलब दोनों आ जाएगा ठीक यानि liquid भी आ जाएगा और ठोस भी आ जाएगा उसमें solid भी ठीक example के लिए हमने खाए copper हिंदी लिख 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 लिजए जिसको नापा या तलब जाएगा पाचाने के लिए बातियाद रखेगा material नाउन जिसको नापा या तलब जाएगा तराजू पर नापा जाएगा यानि बैलेंस पर बैलेंस किया जाए या फिर उसको नापने वाला चीज नापा जाए ठीक measurement किया जाए measurement और और इस वाले को नहीं नापने और तोलने वाले को मेटे रहे हummy के हैं समझ में आगया हुगा ठीक घी भी है इसके अलावा सूगर हो सकता है मेलक हो सकता है आयल हो सकता है तो मेटेरियल नाउन समझ में आगे होगा आपको असा करता हूँ तो चलिए अब चलते हैं लास्ट अवस्ट्रक्ट नाउन अवस्ट्रक्ट नाउन वीच डिनोट क्वालिटी ने गूण कंडिस्टन इस्थिती अवस्था और एक्शन कार्य लाव ठीक तो वैसे नाउन जो किसी गूण को इस्थिती को दर साता है उसको हम अवस्ट्रक्ट नाउन कहते हैं एक्जामपल हमेनिटी मानावता इसको देखिए क्या है कावलिटी है एक चैलिफ्ड अब क्यास इस्थिती देखा रहे है कि यह बच्ट पना है थिक उसके अलावा काइनिनेस उसके दयालू काइनेस मतलब दयालूता हमनेस्टी मतलब इमांदारी ठीक तो यह जितने हैं क्वालिटी कंडिशन यह सब देखाए ठीक और कोई एक सने किरिया कलाप जैसे दिखाए तो उसको हम अब श्ट्रक नाउन में रखते हैं ठीक और इसको दूसरे तरीका से देखिया इसको कभी आप छू नहीं सकते हैं न देख सकते हैं सिर्फ मासूस किया जा सकता है यह भी एक भाचाने का तरीका होता है इसको न छू सकते हैं न देख सकते हैं इसको सिर्फ मासूस किया जाता है तो इससे भी एक भाचानियेगा अब श्ट्रक चलिए, थोड़ा important चीज देखते हैं, कि अब चलते हैं, वहाँ पर हमने हाई प्लाइप को डिभाइट किया था, लेकर दूसरे कटेगरी से भी नाउन को दो कटेगरी में डिभाइट किये गए, एक होता है contable noun, एक होता है uncontable noun, इसका यूज बहुत आथा है, अंगलिस में, तिक रिप्य ध्यान दिजिएगा, हलके में लिजिएगा, contable noun क्या होता है, the noun which can be count, यहनि वैसे noun, जो गीना जा सकता है, जिसको गीन सकते हैं, उसको contable noun कहते हैं, जिसके पेन, राम, सियाम, उसको गीना जा सकता है, आर्मी, गीना जा सकता है, कलास, कितना स्प्रेंडर गी contable noun में, उसके बाद second आते, uncontable, just उसका opposite, ठीक, the noun which cannot be, यहनि cannot be, उसको count, यहनि उसको गीना नहीं जा सकता है, जिसको कोई material आ जाएगा, ठीक, या फिन abstract noun आ जाएगा, honesty, ठीक, kindness, इस तरह से आएगा, liquid, कोई liquid आ जाएगा, ठीक, milk आ जाएगा, sugar आ जाएगा, water आ जाएगा इस तरह से इसको हम count नहीं कर सकते हैं, तो थोड़ा देखते हैं, चलते हैं यहाँ पर, हाँ, first, second, or third, ध्यान से देखिएगा, अगर आपने वीडियो करोक लिजिए, उसको बाद पढ़के आईए, जितना पढ़ाएं अभी तख समझ के आईए, तो ध्यान से देखिएगा आपको नाउन का लेक्टर समझ में आया होगा, फिर भी थोड़ा कन्फ्यूजन इधर हुदर एजांपल में रहागे, एक बार मैं फिर से बताता हूँ कि पार्ट टू में इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में बहुत अच्छे तरह से हमने समझाए हैं, बहुत सारे एक्जांपल ले हैं, वहाँ पर जाकर के देखिए, पूरा कंप्लीट हो जाएगा, इसके बाद आपको नाउन का कोई कन्फ् ट्रक्ट टाउन है, ठेक, तो चलिए, आप हमारे साथ बने रहे हैं, तो चलिए फिन मिलते हैं, नेक्स लेक्चर में, थाइंक्यू